जैसे ही बीकेटी टायर्स ने नंबर अपने डिक्लेयर किए, मार्केट में हमें ह्यूज सेलिंग देखने को मिली शेयर प्राइस में। लगभग 11% का ह्यूज डाउनफॉल हमें देखने को मिला है Balkrishna Industries में। बहुत कम ऐसा होता है, रेयरली हम देखते हैं कि कोई लार्ज कैप शेयर 10, 12, 15% गिरता है या बढ़ता है, क्योंकि इसके नंबर काफ़ी ख़राब आए हैं। अगर हम ईयर ऑन ईयर से कंपैरिजन करेंगे तो लगभग 66% का डाउनफॉल है नेट प्रॉफिट में, जिसकी वजह से मार्केट ने इसको पनिश किया है। लेकिन हमें ये गिरावट देख के मैं पर्सनली बताऊं, मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है, क्योंकि अगर आप मेरे diamond membership के मेंबर हैं तो आपको पता होगा ये हमारे swing trading पोर्टफोलियो में था। लगभग 1900-1800 के आसपास इसका एवरेज प्राइस था। हमने इसको 2240 में बेचा, 2270 में बेचा और लास्ट हमने इसमें सेलिंग करी है तीन दिन पहले, I think Wednesday या थर्सडे की बात होगी, तेईस सौ उनतीस रुपये के लेवल पे। वो भी मैं आपसे शेयर करूंगा। अब हमने वापस से शेयर को ख़रीदा है लगभग 12% डिस्काउंट पे, दो हज़ार साठ सत्तर के आसपास हमने इसको ख़रीदा है। अगर यहाँ से पाँच सात परसेंट दस परसेंट की और यहाँ पे गिरावट देखी जाती है शेयर में तो हम वापस से शेयर को उठाएंगे, क्योंकि एक बिल्कुल मोनोपोली वाला शेयर है। ऐसा नहीं है कि इसका एक क्वार्टर ख़राब हो गया तो इसका मतलब शेयर ये बिल्कुल ख़राब हो गया, कंपनी ख़राब हो गई। तीस साल से ज़्यादा का ह्यूज एक्सपीरियंस है कंपनी में। मार्केट कैप की बात करते हैं तो फोर्टी थाउजेंड करोड़ का मार्केट कैप है, चौबीस सौ इक्यावन का हाई है, अपने हाई से लगभग अभी चार सौ रुपये डाउन प्राइस पे हमारे लिए अवेलेबल है। स्टॉक का पी वैल्यूएशन थर्टी फोर है, जो अभी कुछ टाइम पहले ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सिक्स के अराउंड था। क्योंकि इसका प्रॉफिट लो आया है तो ऑब्वियस सी बात है स्टॉक का पी वैल्यूएशन वहाँ पे हमें बढ़ता हुआ देखने को मिलेगा। R O and R O C is very attractive. ज़्यादा डिटेल में मैं डिस्कस नहीं करूंगा, डिटेल में हमने वीडियो बनाई थी पीछे जब हमने इसमें बाइंग करी थी, लगभग एक, एक डेढ़ महीने के आसपास हो रहा है। आप मेरी पुरानी वीडियो में जाके देख सकते हैं। तीन हज़ार करोड़ का डेट भी है कंपनी पे। एक महीने का अगर हम चार्ट निकालते हैं तो प्राइस अगर हम देखते हैं तेईस सौ उनतीस, हालांकि यहाँ पे हाई इसने तेईस सौ पैंतीस या पैंतीस या I think तेईस सौ सैंतालीस का कुछ हाई इसने मारा था। हमने तेईस सौ उनतीस रुपये पे वहाँ पे सेलिंग करी थी, वापस से गिरावट में हमने शेयर को ख़रीदा है, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। साथ में मैनेजमेंट की सैलरी भी इसकी मेरे को ठीक ठाक लगती है, लेकिन दो ही इसके M D and joint M D है जिनकी सैलरी नाइन्टी करोड़ रुपीज़ है। आप देखेंगे यहाँ पे mister Arvind Poddar and mister Rajiv Poddar, जिनकी सैलरी लगभग पैंतालीस पैंतालीस करोड़ के आसपास है। तो नाइन्टी करोड़ की ह्यूज सैलरी ये लोग विड्रॉ कर रहे हैं यहाँ से, जो कि मैं इंडिविजुअली देखूँ तो काफ़ी ज़्यादा सैलरी है। ओवरऑल अगर हम कंपनी के सीलिंग के हिसाब से देखेंगे उसके हिसाब से ओके है, लेकिन लगभग हज़ार करोड़ का इनका नेट प्रॉफिट रहता है, हज़ार बारह सौ करोड़ का। उसमें से हम देखेंगे लगभग डेढ़ सौ करोड़ के आसपास की इनकी कैपिंग आती है सैलरी की, उसमें से नाइन्टी करोड़ तो सैलरी ओके है, लेकिन दो इंडिविजुअल माना कि कंपनी के मेन ओहदे पे बैठे हैं, टॉप मैनेजमेंट पे है वो, नाइन्टी करोड़ की सैलरी मेरे को थोड़ी ज़्यादा लगती है। लेकिन मोनोपोली वाला शेयर है तो हम इसको लॉन्ग टर्म के लिए अपने पोर्टफोलियो में रख सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हालांकि swing trading के थ्रू हमने यहाँ पे लगभग अठारह बीस परसेंट का प्रॉफिट बुक किया है, लेकिन अब धीरे धीरे जैसे गिरावट होगी वापस से हम इसमें खरीदारी जारी रखेंगे अपनी। तेईस सौ उनतीस रुपये का ये है जो हमने इसमें सेलिंग करी है, ये I think Wednesday Thursday की बात है।
अब हम आ जाते हैं अपने प्राइस पैटर्न पे। तो तीन साल में अगर हम देखते हैं तो कंपनी ने कुछ खास रिटर्न बना के नहीं दिया है। तीन साल में लगभग ग्यारह सौ बारह सौ का प्राइस था, जो अभी दो हज़ार का देखने को मिल रहा है, यानी लगभग फोर्टी फिफ्टी परसेंट का इसने जंप दिखाया है तीन सालों में, जो कि एक हेल्दी रिटर्न है। लार्ज कैप कंपनी से हम चालीस पचास परसेंट अगर तीन साल में निकालते हैं, पाँच साल में, छः साल में पैसा डबल होता है, तो वो काफ़ी सेफ बेट होता है। अगर हम सोचेंगे यहाँ पे महीने दो महीने में पैसा डबल कर ले, अदानी एंटरप्राइज को हम उठा ले, चार हज़ार वाला शेयर तीन हज़ार का आ गया, पच्चीस सौ का आ गया, दो हज़ार का आ गया, तो हम सब जानते हैं किसकी क्या हालत हो रही है। प्रभु की कृपा से हमने अदानी का एक सिंगल शेयर भी नहीं उठाया हुआ था, पूरे एंटायर ग्रुप की मैं बात कर रहा हूँ, इंक्लूडिंग एसीसी एंड अंबुजा। इसका अगर हम पी वैल्यूएशन देखते हैं तो थर्टी का पी वैल्यूएशन आता है, जो कि अभी हाई होके सडनली हम देख रहे हैं थर्टी फाइव के अराउंड चला गया है। अब हम इसके रिजल्ट देख लेते हैं। टॉप लाइन में भी अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली है। छब्बीस सौ अंठावन करोड़ पहले था पिछले क्वार्टर में, जो कि अभी इक्कीस सौ छियासठ करोड़ है। नेट प्रॉफिट देखते हैं तीन सौ बयासी करोड़ से ड्रास्टिकली रिड्यूस होकर लगभग एक सौ आठ करोड़ आया है। तो अगर क्वार्टर ऑन क्वार्टर की बात करते हैं तो लगभग यहाँ पे सेवेंटी टू एट्टी परसेंट की गिरावट है। और अगर हम ईयर ऑन ईयर से कंपैरिजन करते हैं तो पहले था लगभग तीन सौ उनतालीस करोड़, जो कि अब डिक्रीज होकर एक सौ आठ करोड़, यानी यहाँ पे सिक्सटी सिक्स परसेंट का ह्यूज डाउनफॉल हमें देखने को मिल रहा है। मार्च बाईस में अगर देखते हैं तो एक सौ चालीस करोड़ के आसपास यहाँ पे आ, सीलिंग है टॉप मैनेजमेंट के सैलरी की, उसमें से नाइन्टी करोड़ की सैलरी ये लोग टॉप मैनेजमेंट ले रहे हैं। हालांकि इसके अलावा भी और भी लोग हैं, लेकिन उनकी सैलरी सैलरी नॉमिनल है, इसलिए हम ज़्यादा डिस्कस नहीं कर रहे हैं। नब्बे पंचानवे करोड़ की सैलरी कोई ज़्यादा नहीं है, लेकिन दो इंडिविजुअल के लिए मुझे ज़्यादा लगती है, बट ये उनका अपना डिसीजन है। लेकिन ये मल्टी बैगर शेयर है, पाँच साल में इस लेवल से डबल होने का ये पूरा जमखम रखता है। आने वाले तीन से चार साल में भी अगर ये हंड्रेड परसेंट रिटर्न दे दे इस लेवल से तो उसमें कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। डीआई की बात करते हैं तो मैक्सिमम हम देख रहे हैं पहले अट्ठारह परसेंट के आसपास स्टेक हुआ करता था, जो कि कोविड के आसपास यहाँ पे चौदह पंद्रह परसेंट, चौदह परसेंट तक रिड्यूस हो गया था, जो कि ये वापस से अपने मैक्सिमम लेवल पे पहुंच गया ट्वेंटी परसेंट पे। तो डीआई भी लगातार यहाँ पे स्टेक बढ़ा रहे हैं, जो हमें कॉन्फिडेंस दिलाता है कि शेयर को हम लॉन्ग टर्म के लिए अपने पोर्टफोलियो में रख सकते हैं। हालांकि आज कुछ बड़े लोगों ने यहाँ पे सेलिंग करी होगी, लेकिन एक क्वार्टर से कोई बड़ा प्लेयर यहाँ पे सेलिंग नहीं करेगा। एलआईसी ऐसा प्लेयर हो, एलआईसी का यहाँ पे अच्छा खासा स्टेक है लगभग चार परसेंट से ज़्यादा का। एक क्वार्टर से कोई बड़ा प्लेयर नहीं करता है। हालांकि प्रमोटर यहाँ पे अपनी पोजीशन जरूर बनाते हैं, एक क्वार्टर के रिजल्ट अगर ज़्यादा डिक्रीज होके या ज़्यादा इंक्रीज होके आते हैं तो। लेट्स सी आगे कैसा रिटर्न ये देता है, लेकिन हर एक गिरावट में लगभग पाँच दस परसेंट की गिरावट में हम इसको एक्यूमुलेट करते रहेंगे। हमेशा याद रखिए, bad quarter for a good company is a opportunity for long term investment. जी हाँ, चाहे हम उसको swing trading के लिए भी लेते हैं तो आने वाले दो चार छः महीने में हमें पंद्रह बीस परसेंट रिटर्न बना के ये आराम से दे सकता है, ऐसा मेरा मानना है। वीडियो आपने अभी तक लाइक नहीं किया हो तो लाइक कर दीजिए, चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर डिटेल में आप वीडियो देखना चाहते हैं तो पुरानी वीडियो पे जाके आप देख सकते हैं। आपको वीडियो कैसा लगा हो आप कमेंट कर सकते हैं, क्या अच्छा लगा या क्या आपको अच्छा नहीं लगता है ये भी आप कमेंट कर सकते हैं। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए सभी लोगों को नमस्कार।